दोस्तों be wise and wealthy channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे Adani stocks क्यों अभी भी यहाँ पर हमको गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं, क्यों यहाँ पर आज भी हमको लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहे हैं, बावजूद इसके कि दोस्तों यहाँ पर Adani group का क्लैरिफिकेशन आ चुका है उस न्यूज़ पे जिसकी वजह से हमको शेयर्स में भारी गिरावट देखने को मिली। पहला कारण था दोस्तों सुचेता दलाल मैम का जो ट्वीट आया था, उसके बाद हमको Adani group के शेयर्स में लोअर सर्किट लगने लगते हुए देखने को मिले कई stocks में, मतलब कि आई थिंक तीन चार लिस्टेड stocks में सर्किट लगते हुए देखने को मिले। उसके बाद भैया एक मीडिया रिपोर्ट आती है कि एनएसडीएल ने तीन एफपीआई अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया है और करीब तिरालीस हज़ार करोड़ ये ओन करते थे Adani group में। उसके बाद देखिए और ज़्यादा यहाँ पर नेगेटिव सेंटीमेंट जनरेट हुए, लेकिन उसके जस्ट बाद दोस्तों यहाँ पर Adani group का क्लैरिफिकेशन आता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये एक रेनियस चीज़ है, मतलब कि एक कोरी बकवास है जहाँ पर Adani group ने बोला और यहाँ पर एक ग्रुप की रेपुटेशन को डैमेज करने के लिए ऐसी रिपोर्ट्स और ऐसी न्यूज़ को यहाँ पर स्प्रेड किया जा रहा है। तो उसके बाद डेफिनेटली निवेशकों ने सोचा कि भैया यहाँ पर तो अब जो है तेज़ी बनती हुई देखने को मिलेगी, यहाँ पर अपर सर्किट भी लगते हुए देखने को मिल सकते हैं। लेकिन आज भी आप देखिए दोस्तों यहाँ पर हमको लोअर सर्किट ही लगते हुए देखने को मिल रहे हैं। चाहे हम बात करें देखिए Adani पावर में करीब पाँच परसेंट का लोअर सर्किट, Adani ग्रीन में करीब पाँच परसेंट का ऑलमोस्ट लोअर सर्किट खुल चुका है, लेकिन सर्किट था इसमें lower. And Adani total gas में आप देख लीजिए पाँच परसेंट का lower circuit and Adani transmission में पाँच परसेंट का लोअर सर्किट। तो अभी भी दोस्तों सिचुएशन यहाँ पर वही सेंटीमेंट जो है नेगेटिव है, लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहे हैं और रिटेल निवेशकों में यहाँ पर एक पैनिक ऑलरेडी बना हुआ है। तो इस वीडियो में हम पूरा यहाँ पर डिटेल में समझेंगे क्या रीजंस है जिसकी वजह से हमको यहाँ पर लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहे हैं और यहाँ पर कहाँ पर ये सर्किट खुल सकते हैं इसको भी जानने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर दोस्तों क्या लर्निंग है वो मैं आपको बताने वाला हूँ और यहाँ पर होता क्या है मार्केट में, तो मतलब ओवरऑल बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगा दोस्तों, पूरा देखिएगा। तो सबसे पहले हम बात करें, देखिए यहाँ पर होता क्या है दोस्तों, हालांकि क्लैरिफिकेशन आ गया, देखिए क्लैरिफिकेशन आ गया, कोई डाउट नहीं है उसमें हमको, लेकिन स्टिल यहाँ पर क्यों यहाँ पर सर्किट लग रहे हैं उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों, यहाँ पर ये जो stocks है दोस्तों ओवर वैल्यूड हो चुके थे। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा पिछले कई टाइम से हमको इतना तेजी देखने को मिली इन stocks में और इतना ओवर वैल्यूएशन इनका हो गया दोस्तों। यहाँ पर डेफिनेटली ये एक न्यूज़ के बेसिस पे दोस्तों यहाँ पर हमको इसमें करेक्शन तो लाजमी था। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मानते हैं कि हज़ार परसेंट कोई शेयर भाग रहा है तो उसमें दोस्तों यहाँ पर अगर किसी सेंटिमेंट अगर नेगेटिव हो जाते हैं तो यहाँ पर लोअर सर्किट हमको हमेशा देखने को मिल सकता है। या आप हमेशा एक्सपेक्ट करके चलिए stock market में, ऐसा नहीं है दोस्तों मैं पर्टिकुलर Adani group की बात कर रहा हूँ, किसी भी चाहे कोई भी दोस्तों अगर स्टॉक अनयूजुअल रनअप आपको दे रहा है, आ, मतलब बिना डेवलपमेंट्स के, विदाउट एनी डेवलपमेंट, यहाँ पर अगर न्यूज़ में न्यूज़ न्यूज़ में न्यूज़ में बना हुआ है कोई स्टॉक और उसमें मतलब लगातार तेज़ी है, तो दोस्तों यहाँ पर आप एक्सपेक्ट करके चलिए कि उस शेयर में गिरावट तो आएगी। बस यहाँ पर यह था कि एक दोस्तों यहाँ पर न्यूज़ निकल के सामने आई और यहाँ पर कुछ ऐसे क्यूज़ निकल के सामने आए जिसकी वजह से शेयर में हमको लगातार लोअर सर्किट देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं बात करूँ देखिए अडानी पावर की, चलिए एक एग्जांपल लेते हैं। अडानी पावर में देखिए दोस्तों, हालांकि एक्सचेंज ने Adani group से यहाँ पर एक क्लैरिफिकेशन मांगा था, उसका जवाब क्लैरिफिकेशन में जो ग्रुप ने दिया वो दिया था, यहाँ पर आप देख सकते हैं नौ देख सकते हैं नौ जून का दोस्तों ये क्लैरिफिकेशन है जो Adani group ने एक्सचेंज को दिया। इसमें उन्होंने क्लियरली बोला, देखिए, we would also like to clarify that there are no pending information announcement to be made as of date. As per our understanding fluctuation in the share price of the company seems market driven. तो ये मार्केट ड्रिवन था दोस्तों, मार्केट में जो लिक्विडिटी थी उसकी वजह से यहाँ पर हमको शेयर्स में तेज़ी देखने को मिल रही थी। ऐसा कुछ भी यहाँ पर प्रोजेक्ट, ना ही कोई बड़ा प्रोजेक्ट आने वाला था, ना ही कोई ऐसा डेवलपमेंट की न्यूज़ थी, तो इसकी इसकी वजह से यहाँ पर इनका क्लैरिफिकेशन आया। तो ये मार्केट ड्रिवन थी कंप्लीटली, ये जितनी भी रैली थी, ठीक है। ये हो गया पहला रीज़न। अब इसी से दूसरा रीज़न निकल के सामने आता है कि ये मार्केट ड्रिवन कैसे है। तो मार्केट ड्रिवन ऐसे है भैया कि अगर मैं आपको बताऊं, देखिए अडानी पावर में अगर मैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न में चलूं तो देखिए दोस्तों मेजोरिटी ऑफ स्टेक तो प्रमोटर्स के पास ही है, मतलब Adani group के पास ही है, लेकिन आप देखिए बाकी जो है दोस्तों यहाँ पर एफ आई एस के पास है। तो यहाँ पर दोस्तों फ्री फ्लोट मार्केट जो है, लो फ्री फ्लोट है Adani group के stocks में, इसीलिए दोस्तों यहाँ पर हमको इतना लोअर सर्किट लगने को देखने को मिल रहा है। क्योंकि देखिए होता क्या है, अगर लो फ्री फ्लोट होती है तो अगर नेगेटिव सेंटीमेंट जनरेट होते हैं तो ये जो बायर्स है दोस्तों ये सेलर्स में अगर बदल गए तो आप समझ लीजिएगा लोअर सर्किट ही लगेगा। जो ये तेज़ी होती है दोस्तों, अगर वहाँ पर नेगेटिव सेंटीमेंट जनरेट हो गए और ये जो लो फ्री फ्लोट है इसकी वजह से अगर सेलर सेलिंग प्रेशर आने लगा तो दोस्तों यहाँ पर लोअर सर्किट ही लगता है। आप देखिए दोस्तों यहाँ पर डीआईएस की बिल्कुल नहीं हिस्सेदारी, पब्लिक की बहुत कम है। जो मेजोरिटी ऑफ पोर्शन है ये देखिए प्रमोटर्स के पास जो है वो तो डेफिनेटली फ्रीज है, वहाँ तो बाइंग सेलिंग होगी नहीं। जो बाइंग सेलिंग होगी मेजोरिटी ऑफ स्टेक्स में वो होगी एफ आई एस के थ्रू या फिर पब्लिक के थ्रू। तो लो फ्री फ्लोट में ऐसा ही होता है, जो मेजोरिटी ऑफ बायर्स हैं अगर वो सेलर्स में तब्दील हो जाते हैं तो वहाँ पर हमको लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिलते हैं। तो दो रीजन हो गए यहाँ पर, एक तो ओवर वैल्यूएशन, जी हाँ दोस्तों, without any developments, without any big projects अगर शेयर भागता है तो हमको कभी भी उसमें शेयर में नहीं एंट्री करनी है। ये मैं आपको हज़ार बार बोल चुका हूँ दोस्तों, एक बार फिर से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अगर आपको लॉन्ग टर्म में सक्सेसफुल होना है stock market में तो चलती हुई ट्रेन, भागती हुई ट्रेन में कभी मत चढ़िए। जब गिरेंगे तो दोस्तों बहुत ज़्यादा चोट लगेगी, बहुत ज़्यादा नुकसान होगा portfolio को। तो भागती हुई ट्रेन को भागने दीजिए ना। देखिए मार्केट में पाँच हज़ार से ज़्यादा लिस्टेड कंपनीज़ हैं, Adani group की छः कंपनीज़ हैं, तो आप समझ लीजिए क्या अगर इनको आप छोड़ देंगे तो आपके हाथ से क्या अपॉर्चुनिटीज़ निकल जाएगी? नहीं दोस्तों, अपॉर्चुनिटीज़ हमेशा रहेगी मार्केट में, हर दिन अपॉर्चुनिटी मिलेगी, हर वीक अपॉर्चुनिटी मिलेगी, हर महीने अपॉर्चुनिटी मिलेगी आपको। कभी भी ये मत सोचिए कि फियर ऑफ मिसिंग आउट कभी भी मत रहिए। फियर ऑफ मिसिंग आउट रहेंगे तो हमेशा दोस्तों आपको वहाँ पर गलत डिसीजन ही, फियर ऑफ मिसिंग आउट अगर आप फील करते हैं।
अगर आप ऐसा सोचते हैं तो वहाँ पर दोस्तों आपके चांसेस ये हैं कि आप गलत डिसीजन लेंगे और किसी स्टॉक में फंस जाएंगे ऊपरी स्तरों में और वहाँ से हमको गिरावट देखने को मिलेगी। मतलब किसी ते-, किसी स्टॉक में अगर बहुत तेज़ी से रन अप आ रहा है विदाउट एनी डेवलपमेंट्स, तो आपको दोस्तों वहाँ पर एक बार नहीं सौ बार सोचना चाहिए उसमें एंट्री लेने से पहले। अनटिल अनलेस आपका कन्विक्शन उसमें ज़बरदस्त है, थाउजेंड परसेंट का कन्विक्शन है, तभी उसमें एंट्री लीजिए, लेकिन वो भी मिनिमम अमाउंट से। ऐसा नहीं कि आपने पूरा पैसा एक ही जगह लगा दिया, थोड़ा-थोड़ा लगाइए, गिरावट हो तो और लगाइए, वैसा आपको करना है, ठीक है। तो आप आई होप दोस्तों आपको यहाँ पर समझ आ गया होगा क्या करना है। और ये जो चीज़ होती है ना दोस्तों, मार्केट में पहले शेयर्स को भगाया जाता है, फिर जब कुछ ऐसी न्यूज़ आती है या फिर प्रॉफिट बुकिंग होने चालू होती है, उसको कहते हैं पंप एंड डंप। जी हाँ दोस्तों, पहले पंप किया जाता है उसको, फिर उसके बाद डंप किया जाता है। तो ये पंप एंड डंप में कभी मत फंसीए। पंप देखिए क्लियरली पता चल जाता है भाई कहाँ पर पंपिंग हो रही है। Adani group में स्टॉक्स में देखिए आप, मैं बात करूं चाहे अडानी ग्रीन की बात कर लीजिए, अडानी टोटल गैस की बात कर लीजिए, ट्रांसमिशन की बात कर लीजिए, कितना भागे। देखिए मैक्सिमम चार्ट में अडानी टोटल गैस का यहाँ पर ओपन करूँ तो ये आई थिंक पूरा चार्ट नहीं आ रहा, लेकिन आप देखिए अडानी टोटल गैस दोस्तों तीन सौ रुपये से तेरह सौ रुपये हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, तेरह सौ रुपये, और विद इन वन ईयर, एक साल का समय भी नहीं लगा दोस्तों इसको तीन सौ से तेरह सौ होने में। तो ऐसे स्टॉक्स में एंट्री लेके फालतू अपनी दोस्तों रातों की नींद को ख़राब मत कीजिए। आराम से ऐसे स्टॉक्स में एंट्री लीजिए जहां पर रिस्क रिवॉर्ड रेशो बढ़िया है, जो मैं आपको हमेशा बताता रहता हूं और आपके साथ मैं कंटिन्यूसली शेयर करता हूं। और इसके और रिस्क रिवॉर्ड रेशो अच्छा होगा दोस्तों, वहां पर आपके चांसेस प्रॉफिटेबिलिटी के ज़्यादा होंगे रादर देन लॉस। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको कुछ सीखने को मिला दोस्तों तो ज़रूर इसको ध्यान रखिएगा और लॉन्ग टर्म में इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो हमेशा दोस्तों आप वहाँ पर फ़ायदे में रहेंगे। वेल्थ नहीं भी बनेगी ना दोस्तों, मान लीजिए अगर आप एक पचास करोड़ एक करोड़ नहीं भी कमाएंगे ना तो पचास लाख तो आराम से कमाएंगे अगर ये वाली स्ट्रेटेजी फॉलो करेंगे। अगर नहीं करेंगे तो दोस्तों पचास हज़ार कमाना भी मुश्किल हो जाएगा लॉन्ग टर्म में, ठीक है। तो आई होप ये आपको समझ में आ गई होगी। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लगा है अच्छा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, इन्फॉर्मेटिव लगा है तो शेयर भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.